सो गाइस, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका चैनल अभी फ्रीज हो चुका है, यानी कि फ्रीज इन the sense उनके चैनल पर views भी नहीं आ रहे, उनके चैनल पर दिन का एक भी सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहा है, वीडियो वायरल भी नहीं हो रही है, और जब वो अपना रियल टाइम अड़तालीस आवर्स का ग्राफ खोल के देख रहे हैं तो वहां पर उनके views ही नहीं आ रहे, यानी कि कोई भी वीडियो उनकी चल ही नहीं रही। तो गाइस ऐसा तो नहीं कहीं आपका चैनल फ्रीज हो चुका है, क्योंकि अगर आपका चैनल फ्रीज हो चुका है तो फिर जब तक आप उसे अनफ्रीज नहीं करोगे फिर आपका चैनल नहीं चलने वाला। तो सबसे पहले चैनल को समझो आपका फ्रीज हो चुका है। मैं बता रहा हूं कम से कम नहीं तो सत्तर परसेंट लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनका चैनल फ्रीज है, उनके चैनल पर views नहीं आ रहे। वो लोग अभी भी कमेंट सेक्शन में आके लिखेंगे कि अभी भाई हमारे views नहीं आ रहे, तो एक सौ दस परसेंट उनका चैनल फ्रीज है। उसको अनफ्रीज करना आपको सीखना पड़ेगा। अनफ्रीज नहीं करोगे तो फिर मेहनत करते रह जाओगे, वीडियोज अपलोड करते रह जाओगे, बट आपकी वीडियोज वायरल नहीं होने वाली। चलो इस वीडियो में सब कुछ आप लोगों को सॉल्यूशन बताने वाला हूं कैसे आप अपने चैनल को अनफ्रीज कर सकते हो, क्योंकि मेन है अनफ्रीज करना। अनफ्रीज नहीं करोगे तो फिर भाई वीडियो ही अपलोड करते रह जाओगे, फिर रेस्पॉन्स नहीं मिलने वाला, क्योंकि मेहनत आप लोग भी कर रहे हो, आप लोग भी वीडियोस मेहनत से बना रहे हो, आप लोग भी वीडियोस को एडिट मेहनत से कर रहे हो, मेहनत लग रही है ना, तो उसका रेस्पॉन्स भी आपको मिलना चाहिए। तो पहचानो कहीं आपका चैनल फ्रीज तो नहीं है। तो मैं कुछ गलतियां बताऊंगा जिससे चैनल फ्रीज हो जाता है और फिर उसका सॉल्यूशन अनफ्रीज इस वीडियो में बताने वाला हूं। अनफ्रीज हो जाएगा, टेंशन मत लो। मेरा भी चैनल फ्रीज होता रहता है बीच बीच में, जैसा कि views डाउन हो जाते हैं, फिर views बढ़ते नहीं है, एल्गोरिथम चेंज होती है, बट मैं वहां पर अनफ्रीज कर लेता हूं अपने चैनल को सिर्फ दो तीन ट्रिक लगा के। और यही ट्रिक हर एक क्रिएटर लगाता है जब उसका चैनल फ्रीज होने लगता है ना, यानी कि views डाउन होने लगते हैं, views आते ही नहीं है, दो से तीन ट्रिक लगाता है, अनफ्रीज हो जाता है चैनल, फिर यूट्यूब उसके इंप्रेशन भेजना चालू कर देता है। तो सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। देखो वीडियो काफी मजेदार है, काफी यूनिक होने वाली है। वीडियो को आप सभी लोग अभी के अभी यार लाइक कर दो, एक रिक्वेस्ट है, लाइक मांग रहा हूं, लाइक जरूर से कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया, गलत बात है यार, वीडियोस देखते हो अभी भाई के बट चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है, तो सबसे पहले अभी भाई के चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो यार, टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपके पास आते रहेंगे। चलिए गाइस आज की इस मजेदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि आपका चैनल फ्रीज कैसे हो जाता है और आप उसको अनफ्रीज कैसे कर सकते हो। और जब मेरा चैनल फ्रीज हो जाता है, जब मेरा चैनल पर views डाउन हो जाते हैं, तो मैं उनको कैसे बढ़ा लेता हूँ, यानी कि अनफ्रीज किस तरीके से कर लेता हूँ। ठीक है, देखो गाइस मैं आप लोगों को एक चीज बताने वाला हूँ। जब भी आप कुछ गलतियां करते हो ना, उससे चैनल फ्रीज बहुत जल्दी हो जाता है, यानी कि यूट्यूब की एल्गोरिथम उस चीज को देखती है तो उस चीज को फ्रीज कर देती है। यानी कि जैसे आप क्या करते हो, कमेंट्स में स्पैम करते हो, ठीक है, कहीं भी कमेंट्स में स्पैम कर रहे हो अपनी वीडियोस की लिंक को, तो वहां से आपका क्या है, चैनल फ्रीज होने की कगार बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और वहां से काफी सारे लोगों का चैनल फ्रीज हो जाता है। तो ये तो सबसे बड़ी गलती है जो आपको नहीं करनी है, यानी कि कहीं भी लिंक को शेयर नहीं करना है। यानी कि आप कमेंट सेक्शन में लिंक को शेयर करते हो वीडियोस की लिंक, नहीं भाई ये स्पैम में आता है। अगर आप स्पैम करते रहोगे ना तो फिर आपका फ्रीज हो जाएगा चैनल, ठीक है। तो ये गलतियां आप मत करना। अब मैं आप लोगों को अनफ्रीज का सॉल्यूशन बता रहा हूँ। देखो फ्रीज की बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है। अब कहीं भी आप मिक्स कंटेंट बना रहे हो तो भी आपका चैनल फ्रीज हो जाता है, तो ये भी गलती नहीं करनी है। चलो अनफ्रीज की तरफ बढ़ते हैं। फ्रीज आपका भी हो रखा है, आपके views नहीं आ रहे, आपके सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे, आपकी ग्रोथ नहीं हो पा रही है आपके चैनल की। मेन बात है आपको सब्सक्राइबर्स को बढ़ाना पड़ेगा, मेन बात है आपको views को बढ़ाना पड़ेगा, मेन बात है आपके चैनल पर वीडियोस वायरल करवानी पड़ेंगी। तो इसके लिए आपको चैनल को UN-FREEZE करना होगा। तो अब प्रोसेस जो स्टार्ट हो रहा है वो UN-FREEZE का ही है, ध्यान से समझिएगा। आप मेरे चैनल पर भी ये चीजें देख सकते हो, मैंने यही चीजों को इस्तेमाल करके अपने चैनल पर views बढ़ाए हैं, अपने रियल टाइम अड़तालीस आवर्स में अच्छे खासे views भी लेके आ रहा हूं। क्या अभी भाई क्या फॉलो किया आपने, हमें भी जल्दी से बता दो, हम भी अपना channel UN-FREEZE कर लें ताकि हम भी अपने चैनल की ग्रोथ देख सकें अपनी आंखों के सामने। हम तरस गए हैं उसके लिए, तरस गए हो ना, वो बहुत जल्दी आपके पास आ जाएगी वो चीज। आप भी अड़तालीस आवर्स में बहुत अच्छे खासे views देखने वाले हो अपने ग्राफ में। चलो अब मैं UN-FREEZE के मेथड्स बता रहा हूं। तो सबसे पहला मेथड जो आपके लिए ब्रह्मास्त्र है, ये हमेशा काम करेगा, चाहे आपका चैनल कैसा भी चल रहा हो, लेकिन ये वाली प्रॉब्लम आपकी तुरंत के तुरंत सॉल्व हो जाएगी। फ्रीज वाली सिर्फ एकमात्र ट्रिक से, ये ब्रह्मास्त्र ट्रिक है कि गाइज आपको सबसे पहले अपने चैनल पर देखना है किस वीडियो पर आपके कौन से टाइम पर सबसे ज्यादा views आए थे। यानी कि फॉर एग्जांपल आपके आज से छह महीने पहले एक वीडियो वायरल हुई थी, कोई सी भी वीडियो हो सकती है वो आपके चैनल पर है, कोई सी भी वीडियो आपकी कैटेगरी की, आपकी टॉपिक की वायरल हुई होगी, ठीक है। कितने भी views आए हो, डजेंट मैटर के उसके लाखों में व्यू आए हो, नहीं भाई, अगर आपके आठ सौ नौ सौ व्यू आए हैं, सौ दो सौ आए हैं, या फिर हजार दो हजार आए हैं, या फिर दस हजार बीस हजार आए हैं, आए तो हैं आपके। अब देखो आपकी किस्मत कैसे बदलेगी। उसी एक टॉपिक से आप अपने चैनल को UN-FREEZE कर सकते हो। आपके फॉर एग्जांपल छह महीने पहले एक वीडियो बनाई थी, मैं अपने टॉपिक का बता रहा हूँ, ठीक है, जैसे कि शॉर्ट वीडियो वायरल कैसे करें, एक टॉपिक है मैंने छह महीने पहले बनाया था, एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर ऐसा आपके साथ भी होता है और ऐसा आपको करना है, जो मैं बता रहा हूँ ध्यान से समझिएगा। जैसे कि छह महीने पहले मैंने एक बनाया शॉर्ट वीडियो वायरल कैसे करें, ठीक। अब इस टॉपिक पे मैंने देखा कि मेरे पिछली बार हजार व्यू आए थे, हजार व्यू आए थे, उसके बाद मेरी वीडियोस चल ही नहीं रही, मैं और टॉपिक्स पे वीडियो बना रहा हूँ, वीडियो चल नहीं रही, views आ नहीं रहे, रियल टाइम अड़तालीस आवर्स खाली पड़ा हुआ है, समझ गए। अब आपको क्या करना है, अपने चैनल को UN-FREEZE करने के लिए आपको हूबहू उसके तरह एक लेंथी वीडियो बनानी है, यानी कि वो फॉर एग्जांपल छह मिनट की वीडियो है तो आपको दस मिनट की वीडियो बनानी है। ध्यान से समझ लेना ये तरीका, आप अपने चैनल को UN-FREEZE कर लोगे, तुरंत आपका चैनल चलेगा, तुरंत यूट्यूब आपके इंप्रेशन भेजेगा, तुरंत आपका सी टी आर भी बढ़ाएगा अगर आपने अच्छा थंबनेल लगा रखा है उस नई वाली वीडियो पर, ठीक है। शॉर्ट वीडियो वायरल कैसे करें, आपको उससे लेंथी वीडियो बनानी है, वो छह मिनट की थी, आपने दस मिनट की बनाई, टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग्स कॉपी कर लो हूबहू, टाइटल में थोड़ा बहुत एक आध कीवर्ड नए डाल देना जो इस समय सबसे ज्यादा चल रहे हैं। कैसे पता लगेगा? यूट्यूब के इनकॉग्निटो मोड से, बस वहां से नया कीवर्ड लिया, नई वाली वीडियो में वही कीवर्ड डाल दिया जो नया आपने इनकॉग्निटो मोड से लिया है। लेने के बाद आपको हूबहू वीडियोस को अपलोड कर देना है। अब जब आपने वीडियोस को अपलोड किया, तो आप उसमें पॉजिटिव रिजल्ट देखेंगे। क्यों? क्योंकि वो टॉपिक आपका पिछले छह महीने पहले वायरल हो चुका है और आपने बीच बीच में भी वही टॉपिक बनाया होगा ना, तो कसम से बता रहा हूं उस पर भी views आए होंगे, क्योंकि यूट्यूब आपके चैनल का एक टॉपिक निकाल लेता है। मेरे चैनल के भी टॉपिक निकाल रखे हैं, मैं उन पर वीडियोस बनाता हूं, हमेशा views आते हैं। जब भी मेरा चैनल फ्रीज हो जाता है मैं उनको फॉलो करके अपने चैनल को आगे बढ़ा लेता हूं, अपने चैनल को अनफ्रीज कर लेता हूं। अभी भाई बताया कि आपने हमको जल्दी से बता दो। देखो और दो तरीके हैं वो भी बता रहा हूं। सबसे पहला मैंने बताया उस टॉपिक को आपको दोबारा बनाना है, और ऐसा नहीं है कि आपने एक महीने में एक ही बार बनाया, वो नहीं, एक हफ्ते में कम से कम तीन बार उस टॉपिक को लपेटिए, तब आपका चैनल फ्रीज से अनफ्रीज होगा। समझ गए? यूट्यूब के एल्गोरिथम को अपने चैनल को अनफ्रीज करवाना है तो ऐसे में वो टॉपिक जो आपके चैनल पर चल रहा है, पिछले छह महीने पहले भी चला, पिछले चार महीने पहले भी चला, पिछले दो महीने पहले भी चला, तो वो टॉपिक आपको अब लपेटना है तगड़े तरीके से। यानी कि एक हफ्ते में तीन वीडियो निकालो, ठीक, दो हफ्ते में कितनी, छह वीडियो, तीन हफ्ते में कितनी, नौ वीडियो, चार हफ्ते में कितनी, बारह वीडियो, बारह वीडियो हो गई। अभी भी अठारह दिन बचे हैं। अठारह दिन क्या बनाओगे? अठारह दिन आप वो बनाओगे जो आपके चैनल पर नहीं चला है। नहीं चला इन the sense कैसे निकालोगे वो टॉपिक्स जो आपको बनाने, वो आपको बनाने आपके कैटेगरी का जो भी बड़ा यूट्यूबर जिन टॉपिक्स पे उसके लास्ट सेवन डेज में, ध्यान से सुन लेना ये तरीका काम करता है, अपने चैनल को अनफ्रीज कर लोगे। लास्ट सेवन डेज में जिस भी वीडियो पे उसके सबसे ज्यादा views आए हैं, ठीक, उस वीडियो को पकड़ो, उससे ज्यादा लेंथ की वीडियो बनाओ, उसका टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन कॉपी करो, अपने टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन में पेस्ट करो, वीडियोस को अपलोड करो। देखो कैसे आपका चैनल चुटकियों में अनफ्रीज हो जाएगा और आपके views कैसे नहीं बढ़ेंगे हम भी देखते हैं, आपके इंप्रेशन बढ़ना चालू हो जाएंगे। भाई गारंटी है इस बात की, इस बात को नोट करके रख लो, ये आपके लिए तरीका हंड्रेड एंड टेन परसेंट काम करेगा। और मैं भी यही करता हूं, मैं भी यही करता हूं। मेरा चैनल आप लोग देख सकते हो, प्रूफ सारा कुछ आपके सामने है, सब कुछ आपके सामने रिवील है। मैं भी यही सेम टू सेम फॉलो करता हूं। जब मेरे views नहीं आते मैं अपने उन टॉपिक्स को निकाल के लाता हूं जो यूट्यूब ने मेरे को बताई है। कैसे बताई है? ऐसे ही बताई है। और एक और बात सुन लेना, चैनल कीवर्ड्स में जाने के बाद जो भी टॉपिक्स पे वीडियो बना रहे हो, जो भी टॉपिक्स आपके चले हैं, उनको चैनल कीवर्ड्स में उन टॉपिक्स के टाइटल डाल देना, बहुत फायदा देने वाला है और बहुत तगड़ी तरीके से ये काम करेगा। देखो मैं आपको वही चीज बताता हूं जो हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपके लिए काम करती है, करेगी और हमेशा करती रहेगी। क्यों? क्योंकि वो मेरे लिए काम करी है। जो मैंने आप लोगों को आज जो चीजें बताई है ना, सारी मेरे चैनल पर अप्लाइड है, सारी, और मेरे लिए हंड्रेड एंड टेन परसेंट काम करती हैं। और जो जो व्यूअर्स मेरे साथ पहले से जुड़ा हुआ है, बहुत सारे रेगुलर व्यूअर्स हैं जो मेरी वीडियोस पर कमेंट करते हैं, मेरी वीडियोस को देखते हैं, वो भी अपने चैनल पर views बढ़ा रहे हैं इसी तरीके को फॉलो करके। उनका भी चैनल एक समय पर फ्रीज था, आज वो अनफ्रीज कर चुके हैं इन्हीं तरीके को अप्लाई करके। तो ये बहुत बेहतरीन तरीका था जो मैंने आप लोगों को बता दिया। आप इस तरीके से अपने चैनल को अनफ्रीज कर सकते हो। I hope आपको सब समझ में आ गया होगा। अब अपने चैनल को आप फ्रीज से अनफ्रीज भी कर लोगे। तो गाइस ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन जरूर बताएगा। मिलता हूँ ऐसे किसी अगली धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों, thank you.